नमस्कार, Clean News UP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं शाम तक की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Mood of the nation survey में बजा सीएम योगी का डंका। यूपी को वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने के संकल्प के साथ प्रदेश का नेतृत्व कर रहे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भारत के बेस्ट चीफ मिनिस्टर घोषित किए गए हैं। Mood of the nation survey में सीएम योगी को उनतालीस दशमलव एक प्रतिशत लोगों ने बेस्ट परफॉर्मिंग चीफ मिनिस्टर माना है। वहीं इस मामले में दिल्ली के सीएम काफी पीछे हैं। पब्लिक ने मात्र सोलह प्रतिशत मतों के साथ उन्हें दूसरे स्थान पर रखा है, जबकि पश्चिम बंगाल के सीएम को केवल सात दशमलव तीन प्रतिशत लोगों ने अपना मत दिया है। राज्य सरकारों के कामकाज को जानने और समझने के लिए इंडिया टुडे और सी वोटर्स ने mood of the nation survey किया है। योगी आदित्यनाथ का हिंदू धर्म को निशाना बनाने वालों को करारा जवाब। राजस्थान के जालौर में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने सनातन धर्म को लेकर बड़ा बयान दिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि सनातन धर्म भारत का राष्ट्रीय धर्म है। हम सब अपने स्वार्थों से ऊपर उठ करके इस राष्ट्रीय धर्म से जुड़ते हैं। हमारा देश सुरक्षित हो, हमारे मान बिंदु की पुनर्स्थापना हो, गौ ब्रह्मांड की रक्षा हो। इसी कालखंड में अगर हमारे तीर्थ स्थल अपवित्र हुए तो उनकी पुनर्स्थापना के अभियान चले। PM Modi के प्रयास से अयोध्या में 500 साल बाद राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। यूपी में यहाँ उद्योग लगाने के अब आसानी से मिलेगी जमीन, एक प्रतिशत ब्याज दर पर कर्ज देगी योगी सरकार। यूपी में निवेशकों को अब निजी प्राइवेट इंडस्ट्रियल पार्क में उद्योग लगाने के लिए आसानी से जमीन उपलब्ध होगी। कम से कम 10 एकड़ जमीन को निजी पार्क के रूप में विकसित करने के लिए सरकार केवल एक ही प्रतिशत ब्याज दर पर कर्ज देगी। ग्लोबल समिट के जरिए राज्य में आ रहे निवेशकों को इसी तरह उनकी पसंद की जगह पर उद्योग लगाने के लिए जमीन दिलाई जाएगी। एमएसएमई विभाग ने इसके लिए एक प्लेज योजना बनाई है। इसके तहत राज्य में कोई भी व्यक्ति अपनी निजी जमीन पर प्राइवेट इंडस्ट्रियल पार्क विकसित करके उसके भूखंड निवेशक को बेच सकता है। प्रदेश सरकार की उस जमीन को विकसित करने के संकल्प को आगे बढ़ाते हुए उसे आसान कर्ज देगी। यूपी बोर्ड परीक्षा के लिए योगी सरकार ने जारी की नई गाइडलाइन। प्रदेश की योगी सरकार ने अपने कार्यकाल में बोर्ड परीक्षाओं में नकल पर पूरी तरह से नकेल कस दी है। फरवरी में शुरू हो रही आगामी बोर्ड परीक्षाओं को भी नकल विहीन कराने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने माध्यमिक शिक्षा परिषद को हर जरूरी कदम उठाने के लिए कहा है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर 50% कक्ष निरीक्षक बाहरी रखे जाएंगे। साथ ही जिस दिन जिस विषय की परीक्षा हो उस सत्र में उस विषय के अध्यापक की ड्यूटी कक्ष निरीक्षक के रूप में नहीं लगाई जाएगी। यही नहीं, पुरुष कक्ष निरीक्षक द्वारा किसी भी बालिका परीक्षार्थी की तलाशी नहीं ली जाएगी और छात्रों की तरह कक्ष निरीक्षक भी परीक्षा के दौरान मोबाइल, कैलकुलेटर या ऐसे किसी अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का उपयोग नहीं कर सकेंगे।
सिंगापुर की तर्ज पर अयोध्या में भी होगा डिजिटल ट्विन सर्वे। रामनगरी अयोध्या को विश्व स्तरीय शहर के रूप में विकसित करने की कवायद तेज हो गई है। अब यहाँ सिंगापुर की तर्ज पर डिजिटल ट्विन टेक्निक से शहर की मैपिंग की जा रही है। शहर को स्मार्ट शहर बनाने के लिए जेनेसिम इंटरनेशनल नाम की कंपनी ने सर्वे का काम शुरू किया है। इस सर्वे के बाद अयोध्या की एक एक गली की हूबहू थ्री विजुअल प्रशासन के पास मौजूद रहेगा। हर तीन महीने में कंपनी को इसका अपडेट कर प्रशासन के सर्वर पर अपलोड कर देगी। इस थ्री विजुअल से किसी भी तरह की योजना बनाने में प्रशासन को आसानी होगी, चाहे वह शहर के विकास की योजना बनानी हो या फिर प्रमुख सर्वों पर या फिर पर्वों पर भीड़ को मैनेज करने की रणनीति बनानी हो, सब कुछ आसान होगा। महाशिवरात्रि पर काशी विश्वनाथ मंदिर में नई व्यवस्था। इस महाशिवरात्रि से श्री काशी विश्वनाथ मंदिर की सुरक्षा व्यवस्था और दर्शन पूजन को लेकर आमूलचूल बदलाव देखने को मिलेगा। बाबा श्री काशी विश्वनाथ के गर्भगृह में दर्शन पूजन कराने पुलिस को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। फरवरी के पहले सप्ताह से काशी में यह नई व्यवस्था लागू होने जा रही है। वीवीआईपी दर्शन के दौरान लोग पुलिस के सिपाही अधिकारी के साथ सहजता से दर्शन कर पाते थे। अब इस व्यवस्था पर रोक लगने वाली है। पुलिस केवल दूर से नजर रखेगी। मंदिर प्रशासन दर्शन पूजन का सारा इंतजाम अपने ऊपर ले रहा है। केवल मंदिर प्रबंधन के कर्मचारियों को ही ज्योतिर्लिंग के दर्शन कराने की अनुमति मिलेगी। मंदिर सुरक्षा के लिए गठित हाई पावर कमेटी फरवरी के शुरुआती सप्ताह में इस फैसले पर मुहर लगा सकती है। सड़क सुरक्षा माह के तहत महाराजगंज में चला अभियान। सड़क सुरक्षा माह के दौरान महाराजगंज जिले की यातायात पुलिस ने छलका जाम तो काम तमाम अभियान चलाया। इस अभियान के तहत दो पहिया और चार पहिया वाहनों के चालकों की एल्कोमीटर से जांच कराई गई। इस दौरान शराब पीने वाले चालकों को प्रतिज्ञा दिलाई गई कि वह दोबारा शराब पीकर वाहन नहीं चलाएंगे। यातायात पुलिस ने शराब पीकर वाहन चलाने वाले की ब्रेथ एनालाइजर से चेकिंग की। शराब पीकर वाहन चलाने वालों के विरुद्ध कठोर कार्यवाही की गई है। छलका जाम काम तमाम अभियान के तहत शराब पीकर वाहन न चलाने का अनुरोध किया गया है और लोगों को जागरूक किया गया। भूमाफिया की 36 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त। बरेली में 300 करोड़ रुपए की सरकारी जमीन पर कब्जा करने वाले बिल्डरों पर पुलिस प्रशासन ने कार्यवाही की है। डीएम शिवाकांत द्विवेदी जहां आरोपियों को भूमाफिया घोषित कर चुके हैं, वहीं पुलिस ने गैंगस्टर एक्ट में 36 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की है। पुलिस प्रशासन ने अपनी कार्यवाही की रिपोर्ट शासन को भेज दी है। अन्य जो भी आरोपी केस में शामिल हैं उन पर अभी आगे भी कार्यवाही की बात अधिकारी कह रहे हैं। डीआईजी अखिलेश चौरसिया ने बताया कि आरोपी रमनदीप, प्रेमपाल, शिवचरण नईम एवं उनके सहयोगियों द्वारा अवैध धन लाभ अर्जित कर उन्हें चल अचल संपत्ति जिसकी कीमत 36 करोड़ 15 लाख रुपए है, इस संपत्ति को मजिस्ट्रेट के आदेश पर जब्त किया गया है।
औरैया में कल लगेगा मेगा वैक्सीनेशन, 8000 लोगों को मिलेगा निःशुल्क प्रिकॉशन डोज। औरैया में corona संक्रमण से सुरक्षा कवच मुहैया कराने के उद्देश्य से निःशुल्क corona टीकाकरण लगवाया जाएगा। इसमें ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाभान्वित करने के उद्देश्य से रविवार 29 जनवरी को जनपद में मेगा वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन किया गया है। इससे एक दिन के अभियान में 8000 लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य रखा गया है। जिला प्रतिरक्षण अधिकारी ने जनपद वासियों से अपने निकटवर्ती केंद्र पहुंचकर टीका लगवाने की अपील की है। इसके लिए जिला अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर निःशुल्क मेगा टीकाकरण का आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए समस्त चिकित्सा अधीक्षक, प्रभारी चिकित्सा अधिकारी को निर्देश दिए गए हैं। यूपी में सर्द हवाओं के बाद बारिश बढ़ाएगी ठंड। यूपी में पहाड़ों से आ रही सर्द हवाओं ने फिर गलन बढ़ा दी है। दिन और रात के तापमान में कमी आ गई है। मौसम विभाग ने अगले दो दिन के लिए बारिश का अलर्ट जारी किया है। अनुमान है कि इकतीस जनवरी से फिर मौसम बदलेगा। हालांकि सर्द हवाओं का दौर 5 फरवरी तक जारी रह सकता है। बीते 24 घंटे में मुजफ्फरनगर का न्यूनतम तापमान 6.7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। कानपुर में दिन का अधिकतम तापमान 23 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है, जबकि न्यूनतम तापमान 20.8 दर्ज किया गया है। ये तो थी शाम तक की बड़ी खबरें। रोजाना उत्तर प्रदेश की ताजा खबरों के लिए Clean News UP को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।